नमस्कार मैं हूँ बल्राम सर्राप आप देख रहे हैं क्यार नियूज आप हमसे दुरे हम आपको करेंगे समाचारों सिरू बुरू नमस्कार मैं गुद्टेश्ण पांडे डिजीपी बिहार ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है कि तीसरे चरन के लॉक्डाउन में साथ कुछ छूट है कोई छूट नहीं है कोई छूट नहीं है तीसरे चरन का लॉक्डाउन भी वैसे ही जैसे पहले चरन का लॉक्डाउन था आम आदमी के लिए कोई छूट नहीं है केवल औरेंज जोन में कुछ कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी कुछ सरकारी कामकाज के लिए लाव किया गया है विशेज परिस्थिती में कुछ दुकाने खुलने का संब्धित जिरा प्रसासन पास लेकर के गाड़ी में भी बहुत जबॉरी काम से कहीं जाना हो तो राइबर के लावे सिफ दो आद्मी बैटेंगे जिस्से जड़ा आद्म बैटी नहीं सकता एक इक इस्टेट से दुसरे एक जिले से दूसरे जिले में तो आप जाही नहीं सकते बिना पास के बहुत जरूरी होने पर मेडिकल ग्राउंड पर आपको पास इसू होगा लेकिन उसमें विख्याल रहे डर्वर के लावे सिर्फ दूर आदमी अब छूट कि इसको है सभी प्रकार के मालवाहक बहांद चलेंगे समगरी ढूने वाले बहांद चलेंगे और रक्षा सुरक्षा संबन्धी आपात का लिंग से वाएं चालू रहेंगी और आवश्यक से वाएं चालू रहेंगी जैसे पहले चालू थी ने मजूर भारी शंख्या में आरे हैं हमारे भाई बाहर से बहुत परिशानी से आरे हैं, बहुत परिशानी, बहुत कस्ट को उन्हें बोगा है, जेला है, उनकी पीडा से हम अवगत हैं, उनसे हाँ जोड़कर प्राथना करते हैं, यहाँ जो बेवस्था बनीए उसके अमसा नहीं उतना विता करके सुरच्षित अपने घरों को जाएंगे इसमें पूरी स्वास्त से जुड़े हुए सभी कर्मचारियों का पूरा सहयोग करेंगे कहीं विवाद नहीं कहीं जंजट नहीं हमारे लोग भी बहुत कठीन परिफितियों में जान जोखी में डाल करके काम कर हैं आपको पूरी हमदर्दी है लेकि हम आपको बचाने के लिए बिहार को बचाने के लिए स्थे खाने के लिए हम आप पर इस देशती कर रहे हैं हमें अभी मर्यादा का नहीं कहीं कहीं हो जाते हैं मैं लोगों को कहना चाहता हूं कि पूलिस पर प्रसासंद पर और मेडिकल के कमशारियों पर कोई भी अगर हमला करता है बहुत ही जगन्य अपराद है उनके साथ सक्त कानूनी कारवाई की जाएगी सैक्रों लोगों को जेल में भेजा गया है अब आदमी उनका गु किसी कोने में हो लेकिस तरह का पोस्ट अगर करते हैं मुकदमा होगा आपको आपको नकल पकड़ा जाएगा आपका नाम दर्ज होगा चार्षिट करेंगे स्पीडिट्राइल कराएंगे सामपरदाइक सदभाव को किसी वहालत में बिहार नहीं दिया जाएगा या भीरों क के धर्ति जर्म को बनाया रखने में हमारे साजू करें और पिहार की जनता को मैं प्रणाम करता हूं कि आपके सायोग से अभी तक बिहार बचा है बचाएं आगेवला समय और खत्रे का है बहुत खत्रा सामने है अगर आप अगले पंदरह वीस निन तक बिहार को बचा लेंगे तो हम सब बच जाएंगे बिहार बच जाएगा यह देश बच जाएगा आप से मुखना